Hello friends, welcome to my YouTube channel. अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो रेड बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। आज हम बात करेंगे naira cut kurti के बारे में, जो कि आपको वीडियो में दिख रही होगी, जो बहुत ही सुंदर लगती है, जिसका लुक बहुत सुंदर आता है। आप इसे पार्टी वियर कहीं भी पहन के जा सकते हो, बहुत ही अच्छा लुक आता है। आप एक बार ट्राई करके ज़रूर देखना और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें एंड वीडियो को ज़रा भी स्किप ना करें, क्योंकि फिर आपको कुछ समझ नहीं आएगा, इसलिए वीडियो फुल देखें और ज़रा भी स्किप ना करें। सो, आज मैं आपको step by step naira cut kurti के बारे में बताऊँ बताऊँगी। सो, अब हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने कपड़ा लिया है, नेट हमारी टू मीटर है और टू मीटर इसका अस्तर है एंड लेस है। आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो कोई भी कपड़ा। सो, यहाँ जो ये नेट है, एक नेट हम इसमें टू पार्ट्स कर लिए। एक पार्ट्स हमारा बाजू और कोटी के लिए है एंड सेकंड पार्ट हमारा है चुन के लिए, जो हम चुन भरेंगे। सो, पहले कपड़े को अच्छे से बिछा लें, चार तय बनानी है कपड़े की, जैसा आपको वीडियो में दिख रहा होगा। पहले टू बनाई एंड याद रहे जो बंद हिस्सा वो आपकी साइड आना चाहिए, जैसे ये आप दिख रहा होगा आपको वीडियो में। और अब हम लगाएंगे ड्राफ्ट लगाएंगे फिटिंग का। अगर वो आप वो आपके ऊपर है, आप अपने अकॉर्डिंग जितना भी फिटिंग का ड्राफ्ट है आपका आप लगा सकते हो। और यहाँ जो हमारा तीरा है वो साढ़े पाँच इंच का है एंड यहाँ साढ़े पाँच इंच का लिया मैंने तीरा और हाँ आधा इंच हमने मार्जिन बढ़ाया है इसमें, यहाँ छः इंच की रखी है इसकी लंबाई। एंड चेस्ट है हमारे अट्ठाईस, जो कि मैंने सात रखे हैं, चौथा हिस्सा रखा है। और यहाँ भी कमर भी हमारी अट्ठाईस है, जो कि हमने सात रखे हैं, चौथा हिस्सा। उसके बाद हम इसे मिला लेंगे। एंड कोटी की लंबाई है हमारी थर्टीन, बट थर्टीन he comfortable होती है और अच्छ सही होती है। थर्टीन इंच की लंबाई न ज़्यादा बेकार लगती, एकदम फिट बैठती है। आपने वीडियो में देखा ही होगा। अगर आप चाहो तो आप फोर्टीन भी ले सकते हो, बट थर्टीन सही रहती है जो कोटी की लंबाई रहती है। उसके बाद जो हमारी कोटी है वो कट चुकी है। उसके बाद यहाँ हमारी लेंथ थी फोर्टी, फोर्टी में हमने ट्वेल्व माइनस करा, सो हमारी आई ट्वेंटी एट। अब जो लेंथ है वो आपको ट्वेंटी एट अगर आप अपनी लेंथ के अकॉर्डिंग ले सकते हो। यहाँ मैंने ट्वेंटी एट ली है इसकी लेंथ और इसमें से टू पार्ट्स में इसे डिवाइड कर लेंगे। जैसा आपको वीडियो में दिख रहा होगा, ये हमारे चुन के लिए है। हम इसे टू पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे।
आपको दिख रहा होगा वीडियो में, इसे टू पार्ट्स में आपको डिवाइड करना है। बट याद रहे, कपड़ा जो आपका है, जो नेट है, जो भी है, वो एकदम सीधी कटे, ज़रा सी भी टेढ़ी मेढ़ी ना कटे वरना आपके जो चुन हैं वो उल्टे सीधे भरेंगे, अच्छे भी नहीं लगेंगे। सो हमारी जो cutting है वो बिल्कुल सीधी आनी चाहिए, स्ट्रेट होनी चाहिए। उसके बाद इन्हें हिस्सों को जो पार्ट्स हैं वो अलग कर लेंगे बिल्कुल, जैसा आपको वीडियो में दिख रहा होगा। एंड जहाँ आपका अगर ज़्यादा कपड़ा आ रहा है या कम आ रहा है तो आप उसे अच्छे से छाँट कर दें और बिल्कुल कपड़ा जो नेट जो भी आपके पास वो एकदम सही ले, जैसा आपको वीडियो में दिख रहा होगा। उसके बाद ये जो कपड़ा है ये हमारा चुन के लिए है, जिससे हमारी चुन भरी जाएंगी कोटी में। आपको मैं बता देती हूँ करके, इस तरीके से हमारी जो चुन है वो भरी जाएंगी। सो आप हमारी जो फ्रॉक है उसकी cutting हो चुकी है। Then हम लेंगे अस्तर। अस्तर याद रहे जैसे आपने इसकी cutting करी है, बट आपको इसमें ड्राफ्ट कुछ नहीं लगाना, आपको इसमें बस जो आपका नेट की cutting है आपकी उसे ऊपर रखना है इसके, और उसी के नाप की आपको इसकी cutting कर देनी है। तो जो मैंने इसे उसके ऊपर बिछा ले, याद रहे अच्छे से बिछाना है कपड़े को, जो नेट है कपड़े के ऊपर अच्छे से बिछानी है, ज़रा सी भी टेढ़ी ना रहे। एंड बाद बाद में आप उसकी cutting कर देना, जैसा आपको वीडियो में दिख रहा है। इसकी हमने cutting कर चुकी हूँ मैं। एंड इसके बाद जो आपका अस्तर है, जो भी आपके पास अस्तर बचा है, उसके बाद जो हमारे चुन का कपड़ा बचा था हमारे पास, आपको उसी तरीके से उतना ही कपड़ा काटना है। जैसा आपको मैं बता देती हूँ करके, जैसा आपको वीडियो में दिख रहा होगा, आपको कपड़ा पहले फैलाना है, बिल्कुल अच्छे से कपड़ा आपको करना है, ज़रा सा भी झोल ना आए कपड़े में, अस्तर में ज़रा भी झोल ना आए, एकदम सीधा रहे, जैसा आपको वीडियो में दिख रहा होगा, बिल्कुल इस सीधा करना है। उसके बाद ये जो नेट है आपको इसके ऊपर रख के और इसी के नाप की cutting कर देनी है। याद रहे cutting बिल्कुल टेढ़ी मेढ़ी ना रहे कपड़ा, बिल्कुल सीधी cutting हो। सो जैसा आपको वीडियो में दिख रहा है, बिल्कुल इसके ऊपर रख के जो डबल पार्ट्स है, डबल पार्ट्स में ही आपको करना है। आप देख सकते हो जैसे मैं cutting कर रही हूँ वीडियो में, उसी टाइप से आपको इसकी cutting करनी है। एंड प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। आपको सिर्फ अपनी फिंगर का इशारा करना है, रेड बटन ज़रूर दबा दें प्लीज़, जिससे जो मेरा मोटिवेशनल है वो बढ़ सके, ताकि मैं और अच्छी अच्छी वीडियो आप तक शेयर कर सकूँ, न्यू न्यू डिज़ाइन की वीडियो, न्यू न्यू डिज़ाइन आप तक पहुँचा सकूँ। सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। जो हमारी जो cutting थी वो हो चुकी है। अब हम लगाएंगे ड्राफ्ट जो बाजू है उसका।
आपको अपनी अकॉर्डिंग बाजू की लेंथ लेनी है। यहाँ मैंने बाजू की लेंथ ट्वेंटी ली है, ट्वेंटी इंच बाजू की लेंथ है। उसके बाद एट इंच की इसकी चौड़ाई है और ढाई इंच के इसका मार्जिन लगाएंगे नीचे और जो ऊपर वाले कोने से नीचे को मिला देंगे, जैसा आपको दिख रहा होगा। उसके बाद फिटिंग का निशान लगा के उससे दो इंच दूर करके आपको cutting करनी है। आप देख सकते हैं वीडियो में। सो, जो हमारी बाजू है उसका ड्राफ्ट लग चुका है और उसकी cutting भी हो चुकी है। अब मैं आपको बताती हूँ। और इस कपड़े में याद रहे जो आप उरेब पट्टी काटनी है, अगर आपके पास उरेब पट्टी है या आप पीछे गले में कुछ लेस लगाना चाहते हो वो लगा सकते हो, बट ये उरेब पट्टी काटनी है आपको जो खींचे आपकी तरफ और उसे आपको जो बैक गला है उसमें लगानी है, जैसा आपको मैं अभी बताने वाली हूँ वीडियो में। एंड तक बने रहें एंड वीडियो को फुल देखें। सो, अब मैं आपको बताऊंगी इसकी stitching, वो बहुत ही सिंपल तरीके से स्टेप बाय स्टेप, जो कि आपको अच्छे से समझ आ जाएगी और आप सीख भी जाओगे, सिल आसानी से सिल भी सकोगे। सो, यहाँ पहले आपको जो अस्तर है वो लेना है। आप चाहो तो आप बुकरम का गला बना सकते हो, बट मैंने यहाँ अस्तर पे गला बना दिया है, जो ड्राफ्ट है वो लगा दिया है। और उसके बाद आपको नेट सीधी रखनी है और अस्तर उल्टा रखना है। उसके बाद जैसा आपको ड्राफ्ट आपने गले का ड्राफ्ट लगाया है उस उसी ड्राफ्ट पे आपको मशीन की सिलाई लगानी है, जैसा आपको वीडियो में दिख रहा होगा। मशीन की सिलाई लगानी है और बारीक चाल से लगानी है, जैसा आपको वीडियो में दिख रहा है, जैसे मैं सिलाई लगा रही हूँ। याद रहे जैसा आपका ड्राफ्ट है वैसे ही आपको सिलाई लगानी है, ड्राफ्ट के ही ऊपर लगानी है सिलाई, ज़रा सी भी ड्राफ्ट से अलग नहीं लगानी। सो, यहाँ जो हमारे गले का ड्राफ्ट है उस पर सिलाई हमारी लग चुकी है, आप देख सकते हैं। उसके बाद आपको जो ये कपड़ा है, जैसा आप नॉर्मली गले जमाते हो, cutting करते हो नॉर्मली गलों की, वैसे आपको cutting करनी है। आधा आधा इंच कपड़ा छोड़ के जो ड्राफ्ट है आपकी सिलाई लगी हुई है, आधा आधा इंच कपड़ा छोड़ के और वहाँ आपको कट लगाने हैं, छोटे छोटे कट, ताकि जो गला है उसे हमें पलटने में दिक्कत ना आए। वरना तो बहुत से लोगों के जो गले में सिमटन आ जाती है वो कट के वजह से आती है, वो कट सही नहीं लगाते। याद रहे कट छोटे छोटे लगाने, अच्छे से लगाने हैं ताकि जो गला है उसमें फिनिशिंग अच्छी आ सके। उसके बाद जो भी आपने लेस ले रखी है आप वो लेस लगाते हैं। यहाँ ये लेस मार्केट में कहीं भी मिल जाएगी, कहीं भी अवेलेबल है हर जगह।
सो कहीं से भी आप परचेज़ कर सकते हो। और आपको गले पे जैसे आपने गले की गोलाई है, बिल्कुल गोलाई पे ही आपको लेस लगानी है, जैसे आपको वीडियो में दिख रहा होगा। और अगर आपके पास चौड़ी लेस है, आप चौड़ी लगाना चाहते हो, सो याद रहे अगर आप गोलाई पे लगा रहे हो तो उस लेस में आप चुन भर के लगा सकते हो, तभी जो आपकी लेस है वो अच्छे से लगेगी। यहाँ ये पतली लेस है, इसलिए इसमें चुन भरने की कोई ज़रूरत नहीं है और ये गले में अच्छे से लग चुकी है, आप देख सकते हैं। और फिनिशिंग भी इसमें अच्छी आती है। सो यहाँ जो लेस है वो मैंने गले पे लगा रही हूँ, आप देख सकते हो। याद रहे लेस में ज़्यादा बारीक चाल नहीं करनी, बस आपको जो मशीन के नंबर होते हैं तीन नंबर की चाल करनी है बस, ज़्यादा बारीक चाल लेस पे नहीं चलानी। उसके बाद आप देख सकते हो जो हमारी लेस है वो जो गले पे मैं लगा रही हूँ वो लग चुकी है, आप देख सकते हैं। उसके बाद आपको जो बैक गला है, आप उसे गोल बनाना चाहते हो आप गोल बना सकते हो, डिज़ाइन का बनाना चाहते हो डिज़ाइन का बना सकते हो। यहाँ मैंने गोल गले की cutting कर ली है। और जो हमने उरेब पट्टी काटी थी, जो मैंने आपको बताया था, ये पट्टी हमें इस पर लगानी फोल्ड करके, फोल्ड कर ले पट्टी एंड आधे पैर की जो सिलाई है वो छोड़ते जाए, आधे पैर दूरी पे सिलाई लगाएं, याद रहे। और नेट बिल्कुल मिला के लगाएं अगर आप नेट का kurti बना रहे हो, अगर वैसे ही नॉर्मली बना रहे हो तो वो आप ऐसे ही लगा सकते हो। सो जैसा आपको ये उरेब पट्टी है ये बहुत ही कंफर्टेबल रहती है बैक गले में, इसे पलटने में कोई दिक्कत नहीं आती। और ना ही इससे जो हमारा पीछे का गला होता है, बैक गला होता है, उसकी जो सिमटन भी नहीं आती, एकदम सफाई से आती है। सो आप देख सकते हो इसी इसके ही अकॉर्डिंग आपको लगानी, इससे आपको वीडियो में दिख रहा होगा। और गोलाई पे ही लगानी, बिल्कुल आधे पैर दूर करके सिलाई। सो यहाँ हमारी जो पट्टी है वो लग चुकी है। याद रहे जैसे आपने फ्रंट के गले पे निशान लगाए थे कट छोटे छोटे, वैसे ही आपको इस बैक गले पे भी छोटे छोटे कट लगाने हैं। जैसे मैं लगा रही हूँ, कपड़ा छाट के हल्का सा अगर आप ज़्यादा है सो कट लगा देना, छोटे छोटे कट लगा दें गले पे ताकि पलटने में कोई दिक्कत ना आए। और सिलाई याद रहे जो कट लगाओगे आप वो सिलाई से दूर लगाएं, सिलाई से बिल्कुल थोड़े से दूर लगाएं, सिलाई ना कटे इतना ध्यान रखना बस। सो उसके बाद जो हमारे मुड्डे हैं हम वो जोड़ देंगे। याद रहे मुड्डे शुरू में आधा इंच लेना है और पीछे आपको जो सिलाई लगानी है वो गोलाई में करके लगानी, नीचे पीछे की साइड एक इंच ले जाके लगानी है। जो मुड्डे तिरछे करके सिलाई लगाते हैं मुड्डों पे, ताकि जो अच्छी फिटिंग आ सके हमारी। सो उसके बाद आप देख सकते हो जो हमारी मुड्डों पे सिलाई है वो लग चुकी है। उसके बाद जैसे आपने इस वाले मुड्डे पे सिलाई लगाई है वैसे ही आप इस वाले मुड्डे पे भी सिलाई लगाएंगे। यहाँ हमारी सिलाई लग के रेडी हो चुकी है। उसके बाद हम बैक गले की जो पट्टी है वो पलटेंगे।
सो जैसा आपको वीडियो में दिख रहा है, आपको इसी तरीके से बैक गले की पट्टी पलटनी है आपको और इस पर सिलाई लगा देनी। यहाँ मैं सिलाई लगा दी है मैंने। उसके बाद आप जो कोटी है उसकी फिटिंग के निशान लगा के, ड्राफ्ट लगा के और आप अपनी जो कोटी है उसकी आप फिटिंग कर लेंगे। सो आप देख सकते हो फिटिंग के निशान लग चुके हैं एंड सिलाई मैंने लगा दी है। जो फिटिंग है हमारी कोटी की वो हो चुकी है। एंड याद रहे, अगर आप डबल करके सिलाई लगाना चाहते हो आप डबल करके लगा सकते हो, एक एक सिंगल सिलाई लगाना चाहते हो तो आप सिंगल लगा सकते हो। जिस तरीके से आपने इधर सिलाई लगाई वैसे ही उधर भी फिटिंग की सिलाई लगाएंगे। उसके बाद हमारी जो कोटी की फिटिंग है वो हो चुकी है, आप देख सकते हो जो कोटी है वो रेडी हो चुकी है हमारी। अब हम बात करेंगे इसके चुन की। जो हमने कपड़ा लिया था, जो मैंने आपको कपड़ा बताया था, cutting की थी, चुन इसकी बात करेंगे। याद रहे इसका एक जो कोना है वो उस पर लेस नहीं लगानी जहाँ हम चुन भरेंगे ऊपर की साइड, और बाकी जो तीन कोने हैं उन पे लेस आपको अटैच करके लगानी है। तो जैसे मैं लगा रही हूँ आपको उसी तरीके से लेस लगानी है। आप कोई सी भी लेस ले सकते हो। तो जो हमारी लेस है एक कोने पे लग चुकी है, आप देख सकते हैं। आपको ऐसे ही ले जानी है कोने पे और आपको कट नहीं करनी तीनों कोनों से। आपको अगर आपकी लेस चौड़ी है तो आप बीच में सिर्फ हल्का सा कट लगा के कोने पे लेस के और पलट सकते हो उसे, और आपको cutting नहीं करनी है, आपको एक ही लेस घुमा के ले जानी है ता, और ताकि कट करके आप लगाओगे तो बहुत ही बुरी लगती है। लास्ट कोने पे आपको बस अटैच करनी है बस। सो आप देख सकते हो जो हमारी लेस है फ्रंट पार्ट पे वो लग के रेडी हो चुकी है। यहाँ हमारी लेस लग के रेडी हो चुकी है, वैसे ही आपको लगानी है। जैसा आपको ये मैं पलट रही हूँ लेस वैसे ही आपको पलटनी है, एंड जिससे अच्छी फिनिशिंग आ जाती है, याद रहे। तो हमारी जो लेस है वो लग के रेडी हो चुकी है। यहाँ पे आप सिलाई पक्की कर लें अपनी लेस की ताकि वो निकले नहीं। सो आप देख सकते हो। उसके बाद हम जो इसमें अस्तर है वो हम अभी नहीं लगाएंगे, पहले हम इसमें चुन भरेंगे। सो आपको इसमें चुन भरने हैं, आप चाहो तो मशीन वाले चुन भी भर सकते हो या हाथ वाले चुन भर सकते हो। मैंने यहाँ हाथ वाले चुन भरे हैं। सो हम कोटी लेंगे, कोटी हमने सीधी कोटी लेनी है और उल्टा हमें जो हमारे पास पार्ट है फ्रंट पार्ट उल्टा रखना है इसके ऊपर, और याद रहे जो साइड की फिटिंग है उसके कोने से मिला के लेना है। उसके बाद हम चुन भर देंगे इसमें। आप चाहो तो आप मशीन के चुन भर सकते हो जो धागा खींच के भरते हैं, या प्लेट वाले भर सकते हो, बट यहाँ प्लेट वाले ज़्यादा अच्छे लगते हैं चुन इसमें। सो यहाँ मैं प्लेट वाले चुन भर रही हूँ।
वो आपके ऊपर है, आप कितने भी काउंट करके भर सकते हैं। यहाँ जो हमारे चुने आपको ऐसे ही चुन भरने हैं छोटे-छोटे। याद रहे जो आपकी नेट है एंड कोटी है, दूसरा पार्ट्स अलग करके भरने हैं, दूसरा पार्ट्स फंसे ना बिल्कुल भी। और जो हमारी नेट है वो अच्छे से कवर हो जानी चाहिए, याद रहे। और जो कोटी की नेट है वो भी कोई कपड़ा ना दबे। उसके बाद आपको जो लास्ट जो आपका कोना है, याद रहे, वो भी फिटिंग से ही इतना आना चाहिए। अगर आपका कम पड़ रहा है तो आप खोल के दोबारा भर सकते हो, अगर ज़्यादा पड़ रहा है तो आप चून डबल कर सकते हैं। सो, हमारा जो फ्रंट पार्ट पे चून है वो कंप्लीट हो चुकी है भर के, आप देख सकते हो। उसके बाद जैसे आपने फ्रंट पार्ट्स पे चून भरी है, वैसे ही आप इसके बैक पार्ट्स पे चून भरोगे यहाँ जो आपको दिख रहा है वीडियो में। सो यहाँ हमारी जो चून है वो भर चुकी है दोनों तरफ, आप देख सकते हो। साइड का जो हमारा कट है वो खुला रहेगा, अगर आप इसे बंद करना चाहते हो हल्का सा तो आप कर सकते हो। सो अब हम अस्तर की बा, बात करते हैं। अस्तर अब हम लगाएंगे। उसके बाद आपको जैसा आपने चारों तीनों कोनों पे लेस लगाई थी, यहाँ आपको लेस नहीं लगानी है अस्तर पे, तीन कोने पे सिलाई लगानी है मोड़ के, ताकि मजबूत हो जाए ये कपड़ा। और उसके बाद ये बैक पार्ट से जैसे आपने चुन भरी थी वैसे ही आपको ये भरनी है, लेकिन याद रहे चुन आपने पतली पतली छोटी छोटी भरी थी प्लेट जो, लेकिन इसमें जो हमें चौड़ी चुन भरनी है। सो जैसा आपको वीडियो में दिख रहा है उस तरीके से आप भर सकते हो, ज़्यादा से ज़्यादा कपड़ा लेके, ताकि ये जो कपड़ा है हमारा पूरा सेट हो जाए इतने में ही। आप देख सकते हो इसी टाइप से आपको भरनी है चुन, आप देख सकते हो। याद रहे जो नेट है नीचे नेट की चुन है उसका भी ध्यान रखना, वो बिल्कुल सीधी होनी चाहिए, वो ज़रा सी भी दबे नहीं कपड़े में और ना ही मुड़े। सो इस तरीके से आपको भरनी है चुन अस्तर की, आप देख सकते हैं। ये बहुत ही इजी तरीका है और ना ही इसमें कोई दिक्कत आती है। अगर आप अस्तर के साथ चुन भरेंगे उसमें आपको दिक्कत भी आएगी और वो लुक अच्छा भी नहीं देगा। सो इसका भी कोना आपको क्या करना है, जैसे आपने उसका कोना मिलाया इससे भी फिटिंग से ही आपको इसका कोना मिला देना। जैसे आपने अस्तर की चुन भरी थी वैसे ही आपको इसका भी कोना मिला देना है। तो आपको वीडियो में दिख रहा होगा। सो जो हमारा अस्तर है वो यहाँ लग के रेडी हो चुका है फ्रंट पार्ट्स पे। एंड आप देख सकते हो कोई भी दिक्कत नहीं आई भरने में, बहुत ही इजी तरीके से हमारा जो अस्तर है उसके चुन भर गए हैं, वो अस्तर लग चुका है। एंड यहाँ फिनिशिंग भी बहुत अच्छी आई है, आप देख सकते हो कितनी अच्छी फिनिशिंग है, कितना अच्छा लुक दे रही है ये। एंड जैसे आपने यहाँ भरे हैं अस्तर लगाया, वैसे आपको बैक पार्ट्स पे भी अस्तर लगाना है। इस पार्ट्स पे भी आपको इसी रूल फॉलो करके ऐसे ही अस्तर लगाना है आपको। यहाँ हमारा अस्तर लग चुका है, आप देख सकते हो कितनी प्यारी लग रही है ये फ्रॉक, कितना अच्छा लुक दे रही है ये।
उसके बाद हम बात करेंगे इनकी बाजू की। यहाँ बाजू मैंने फ़िटिंग कर चुकी हूँ, आप अपनी फ़िटिंग ले सकते हो। उसके बाद आप अगर डायरेक्टली बाजू अटैच करना चाहते हो आप कर सकते हो, बट ऐसे बाजू अटैच करोगे बहुत ही आसान तरीका है। सूट जो भी नायरा फ्रॉक है आपकी वो उल्टी हो और बाजू सीधी हो एंड जोड़ से जोड़ मिलाना है आपको। जो जॉइंट दिख रहा है आपको, जैसे वीडियो में दिख रहा है, वो जॉइंट मिला के कपड़ा फोल्ड कर देना है। उसके बाद मशीन से इसकी सिलाई लगा देनी है, जैसे आपको वीडियो में दिख रहा होगा इस तरीके से इसकी सिलाई लगानी है मशीन की। ऐसे ही रूल्स फॉलो करने हैं आपको। आप देख सकते हो इस आस्तीन में ऐसे लगाने से आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी और इजीली लग भी जाएगी। देख सकते हो आप, जो वैसे ही आपको ऐसे ही घुमा के आपको चारों तरफ पूरी सिलाई लगानी है जब तक हमारी बाजू जो अटैच नहीं हो जाती। आप डबल सिलाई लगाना चाहते हो आप डबल लगा सकते हो, आप सिंगल लगाना चाहते हो, बट याद रहे बारीक चाल करके लगानी है आपको। सो, हमारी जो बाजू हैं वो यहाँ मैं लगा रही हूँ, आप देख सकते हो। आपको भी ऐसे ही लगानी है और नेट का खास ध्यान रखें कि नेट इधर उधर ना हो, ना ही नेट कहीं दबे, इजीली लग सके। सो, आप देख सकते हो यहाँ जो हमारी नेट है, नेट की बाजू हैं वो अटैच हो चुकी हैं, लग चुकी हैं यहाँ पे। तो जैसे आपने इसमें नेट की बाजू लगाई है वैसे ही आपको जो दूसरी है उसमें भी आपको ऐसे ही नेट की बाजू लगानी है। और उसके बाद जो आपकी naira cut kurti है वो रेडी हो जाएगी। एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। Thank you.